हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया है, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के पहले दो इंपॉर्टेंट वीडियोस, दोनों वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। And FREE Stock Market Classes इस चैनल पे भी जो वीडियो आया है उसको भी ज़रूर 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 देख लेना। इस वीडियो का लिंक भी ऊपर आई बटन पे दिया है कि बाजार जब यहाँ पे क्रैश होता है तो वॉरेन बफे जी के 10 टिप्स को फॉलो करना, आपका पैसा यहाँ पे ज़बरदस्त बन सकता है। सो चलिए फिलहाल तो हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सर दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले पिछले जो 2 से 3 दिन में हम लोग को जो बाजार में डिस्टर्बेंस देखने को मिला है, मतलब अगर मैं फ्राइडे के दिन की भी अगर बात करूँ तो कितना सवा तीन सौ पॉइंट हम लोग को बाजार गिरते हुए देखने को मिला था, या फिर आप चाहो तो बोल सकते हो डेढ़, डेढ़ परसेंट से ज़्यादा बाजार में गिरावट देखने को यहाँ पे मिली थी। सो बेसिकली अगर देखा गया मोटा मोटी तो अच्छे छोटे मोटे सबको जितने भी स्टॉक्स है ना उनमें हम लोग को अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली। मतलब लार्ज कैप में भी गिरावट, मिड कैप में भी गिरावट, स्मॉल कैप में भी, माइक्रो कैप में भी एंड penny stocks में भी गिरावट। और गिरावट मतलब देखा गया तो हर एक स्टॉक्स में हम लोग को देखने को मिल रही है। बट यहाँ पे सर आप कुछ स्टॉक्स में ये बोलते हो कि इन गिरावट के चलते आपने डरना नहीं चाहिए, इनफैक्ट आप चाहो तो उन स्टॉक्स को एक्यूमुलेट करने का भी विचार कर सकते हो। बट कुछ स्टॉक्स से रिलेटेड मतलब आप ये कहते हो कि अरे नहीं, इस गिरावट का फ़ायदा मत उठाओ, यहाँ पे आप अटक सकते हो, तो ये भेदभाव क्यों? तो दोस्तों इसी से रिलेटेड सारा लॉजिक के साथ बातें मैं आपके सामने यहाँ पे रखने वाला हूँ। स्पेसिफिकली ये सवाल कौन से स्टॉक से रिलेटेड पूछे जा रहे हैं उन्हीं को मैंने इस वीडियो में फीचर किया है। जैसे कि IRFC, IRFC आप देख सकते हैं कितना गिरा है, लगभग लगभग सवा दस परसेंट जोरदार गिरावट। RVNL सर्किट लग गया, 5% की गिरावट। देन IRCTC 5% की गिरावट। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो suzlon energy लगभग साढ़े नौ से दस परसेंट की गिरावट। देन BCG जैसी कंपनियां सात सवा सात परसेंट की गिरावट। YES BANK जैसा स्टॉक लगभग साढ़े सात परसेंट की गिरावट। सो यहाँ पे अगर देखा गया ये जितने भी स्टॉक्स मैंने आप लोगों को बताया अभी, राइट, तो उसमें सर आप ये बता रहे हो कि जो ये रेलवे वाले स्टॉक्स थे जैसे कि IRFC यहाँ पे गिरा है तो यहाँ पे डरने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ पे बिंदास होल्ड कर सकते हो। उसी के साथ साथ RVNL की भी बात करें तो यहाँ पर भी आप बोल रहे हो कि कोई डरने की ज़रूरत नहीं है। उसी के साथ साथ IRCTC में भी आप सेम ही बात बोल रहे हो, बट यही टोन आपका चेंज हो जाता है जब आप suzlon energy की बात करते हो, तब आप कहते हो कि अरे नहीं, यहाँ पे गिरावट में खरीदने का विचार मत करना, या फिर BCG में भी सेम ही गलती मत करना, या फिर YES BANK में भी जाने से पहले थोड़ा सा आपने अलर्ट रहना चाहिए। तो ऐसी बात क्यों है? तो दोस्तों बहुत ही सिंपल है। देखिए किसी भी शेयर से हमारी कोई दुश्मनी नहीं होती है। हमारा एंड गोल क्या है, आपका मेरा किसी का भी Stock Market में एंड गोल क्या रहता है? यस, पैसा कमाना। एंड जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि पैसा कमाना, बट उसी के साथ साथ सेफली पैसा कमाना। ऐसा नहीं कि बस कैसे भी भागंदार लक के चलते यहाँ पे पैसा बन गया, वैसी बात हम लोग नहीं कर रहे। हमें एक कंसिस्टेंसी के साथ पैसा यहाँ पे कमाना होता है। एंड उसी के तहत जैसे मैंने आप लोगों को कहा है कि कंसिस्टेंसी के तहत अगर आपको पैसा कमाना है तो ऐसे स्टॉक्स को आप लोगों ने पिक करना होता है जो कंसिस्टेंटली अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, अच्छा बिजनेस ग्रो कर रहे हैं। मेरे जितने भी सवाल के जवाब जो रहते हैं ना दोस्तों, वो एक ही चीज़ के ऊपर आके रुकेंगे, वो है बिजनेस, राइट। कोई कंपनी से रिलेटेड मेरी कोई दुश्मनी नहीं है। अगर वो कंपनी का बिजनेस अगर अच्छा हो जाता है तो नो डाउट हम लोग उस कंपनी में भी निवेश कर लेंगे। सो ये जितने भी मैं सवाल के जवाब आपको यहाँ पे देता हूँ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए, वो सारे मेरे एक ही चीज़ के चलते होते हैं, बिजनेस के लिए। अभी जैसे कि अगर हम लोग एक एग्जांपल ले लेते हैं शुरुआत का IRFC। अभी IRFC भी अगर देखोगे तो कल के दिन तो दस सवा दस परसेंट गिरा है, पाँच दिन में तो आप देख सकते हो लगभग तेरह सवा तेरह परसेंट गिरा है। तो इतने गिरावट के बावजूद भी आप बोलते हो कि डरो मत, क्योंकि यस कंपनी के बिजनेस में कोई खराबी नहीं हुई है। देखिए पूरा बाजार यहाँ पे एक्सटर्नल इशू के चलते गिरा है। आ, अ, मतलब देखा गया तो अमेरिकन बाजार गिरा या फिर जो कोविड से रिलेटेड हम लोग को एक्स्ट्रा पैनिक देखने को मिला है, इसके चलते बाजार को गिरने की मतलब एक वजह मिल गई, राइट। बट इसके चलते अगर देखा गया तो IRFC के बिजनेस के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ा है। IRFC का बिजनेस बहुत ही शानदार है। एंड इसी के तहत मैं आप लोगों को हमेशा बोला हूँ कि बाजार जब भी गिरता है ना तो पहले चेक करना क्या उस कंपनी के ऊपर क्या एज सच कोई फ़र्क यहाँ पे पड़ रहा है, तो वैसा कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। हाँ, अगर कोविड बहुत ही सीरियसली अगर हो गया तो रेलवेज जाके रुक जाएंगे एंड फिर इनके ऊपर फर्क पड़ सकता है, बट ऐसा तो कोई माहौल देखने को ही नहीं मिल रहा है। मैंने ऑलरेडी दो बार तीन बार वीडियोस बना के रखे, पहला वीडियो भी आज का आपने देखा होगा। तो यहाँ पे एक हम लोग को एक पैनिक सेलिंग देखने को मिली है। एंड प्लस देखा गया तो छः महीने में ये स्टॉक ऑलरेडी चालीस पचास साठ परसेंट दे चुका था, तो प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए एक ईजिली वजह मिल जाती है। तो इसीलिए ये जितने भी शेयर्स आप लोगों के सामने अभी मैंने रखे, चाहे फिर वो IRFC की बात हो या फिर RVNL, RVNL में कौन सा बिजनेस में चेंज हुआ, कुछ भी चेंज नहीं हुआ। तो यही पॉइंट समझना है। सेम वे IRCTC भी, क्या IRCTC में कोई बिजनेस में चेंज हुआ? नहीं, ये तो प्लस माइनस यहाँ पे चल रहा है बाजार में, इसी के तहत हम लोग को एक गिरावट देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो बिजनेस देख के आप लोगों ने ये सारी चीज़ें बोलनी होती है। अभी किस लोगों के दिमाग में ये पॉइंट भी आया होगा, सर बिजनेस की ही बात करें ना, तो एक बात बता दो कि suzlon ENERGY के बिजनेस में कल मतलब जो येस्टरडे हम लोग को गिरावट देखने को मिली, इसके चलते suzlon ENERGY के बिजनेस में क्या फ़र्क पड़ा? सेम BCG के बिजनेस में एंड उसी के साथ साथ YES BANK के बिजनेस में भी तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा है, तो यहाँ पे क्यों नहीं जाना चाहिए? तो दोस्तों ये कल के दिन की बात नहीं मैं कर रहा हूँ, यही प्रॉब्लम होता है। हम लोग क्या करते हैं कि आप कल के दिन का रेफरेंस ले रहे हो, मैं कल के दिन की बात ही नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ इसके पहले के ही छः महीने की बात करो, एक साल की बात करो, मैं तभी से बिजनेस के लेकर पकड़ कर मैं वो बात कर रहा हूँ। अभी suzlon ENERGY की बात करें तो कल यहाँ पे मंडे के दिन ये भागा, इसलिए मैं मेरा स्टेटमेंट नहीं चेंज करूंगा, क्योंकि ऑलरेडी इसका बिजनेस तबाह हो चुका है। अगर आप इसका पाँच साल का डेटा देखोगे तो ये स्टॉक ऑलरेडी thirty to forty percent down है एंड मैक्सिमम चार्ट पैटर्न तो पूरा मतलब गेम ही ओवर है। यहाँ पे सिर्फ ऑपरेटर आते हैं, थोड़ा बहुत स्टॉक को भगाते हैं, रिटेल इन्वेस्टर को खुशी देते हैं, फिर बाद में डंप करके खुद पैसा लेकर निकल जाते हैं। कई सालों से यही चल रहा है, सिर्फ नए नए इन्वेस्टर रिटेल इन्वेस्टर ट्रैप होते रहते हैं। आप इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न को चाहो तो देख सकते हो।
तो ये जो पॉइंट आप बोल रहे हो, ये मैं फ्राइडे के रेफरेंस को लेकर नहीं बोल रहा हूँ कि यहाँ पे गिरावट हुई इसलिए आप प्लस करो या फिर माइनस करो। मैं ओवरऑल बिजनेस को एक साल पीछे भी अगर आप चले जाओगे ना तो मेरे वीडियोस में आपको यही कंटेंट मिलेगा कि हाँ ये जो बाकी के बिजनेस है, ये जो मैंने आपको बताया, इनके बिजनेस में दम है, ये जो शेयर्स है उनके बिजनेस में दम है। ये प्लस माइनस तो बाजार में चलता रहेगा, एक्सट्रीम तेजी आएगी, एक्सट्रीम गिरावट आएगी, फ्लैट चलेगा, ये चलता रहेगा। अभी I R F C, R V N L जैसे स्टॉक को मैंने ये भी बोला था कि कसम खा लो कि इनको लॉस में नहीं बेचना है, क्योंकि ये अच्छा बिजनेस वाली कंपनी है, आज नहीं तो कल हो सकता है आपको थोड़ा डिले हो जाए, बट पैसे मिल जाएंगे। एंड जिन्होंने होल्ड किया, आज आप देख सकते हो उनके मैक्सिमम रिटर्न्स अगर मैं IRFC के अभी भी सामने रखूँ तो तेरह परसेंट है, RVNL के तो बहुत ही गजब के रिटर्न्स देखने को मिले, दो सौ दो सौ परसेंट के रिटर्न है। तो ये बात मैं पुराने टाइम से यहाँ पे बोल रहा हूँ। IRCTC में भी, IRCTC जिन्होंने अभी निवेश किया वो थर्टी परसेंट डाउन से रिलेटेड पैनिक में है, बट जो पुराने शेयर होल्डर है तीन सौ तीन सौ परसेंट के रिटर्न्स बैठ, लेकर बैठे हुए हैं। तो ये थोड़ा बड़ा पिक्चर आप लोगों ने देखना चाहिए, राइट। सो उसी के हिसाब से मैं सुजलॉन के लिए मैं बात यहाँ पे कर रहा था कि कल के दिन की बात नहीं कर रहा था, वो गिरा इसलिए आपने पकड़ना नहीं चाहिए। एक साल पहले से, दो साल पहले से, आप कई साल से आप देख सकते हो, 2008 से ही ये यहाँ पे जो गड़बड़ देखने को मिली, उसके बाद ये तबाह हो चुका है। उसके बाद तो बस ये प्लस माइनस चलता रहता है, अदानी से रिलेटेड कोई खबरें यहाँ पे आती रहती है, अफवाहें आती रहती है, जिसके चलते थोड़ा बहुत ये ऊपर नीचे होता है, ट्रेडर लोग छोटा मोटा फायदा एंड खास करके ऑपरेटर फायदा उठाते, रिटेल इन्वेस्टर फंस जाते हैं। तो ये बड़ी पिक्चर आपने देखनी है बिजनेस के हिसाब से। सिमिलर वे BCG की भी बात करें तो BCG का प्रॉब्लम क्या मैं आपको बोल चुका हूँ, शेयर होल्डिंग पैटर्न जाके देख लेना, प्रमोटर लगातार निकल गए। अगर प्रमोटर ही नहीं रहना चाहते हैं कंपनी में, खास करके ऐसे रिस्की कंपनी में, तो फिर मतलब बोलते हैं ना कि हमारा कॉन्फिडेंस भी फिर शेक हो जाता है, राइट। अगर हाँ कंपनी बहुत ही बड़ी बन चुकी है, बहुत मतलब बहुत बड़ी, जैसे कि इन्फोसिस, वहाँ की स्टोरी अलग ही रहेगी फिर प्रमोटर से रिलेटेड, वो तो एक अलग ही लेवल की बात आ जाती है। बट जब कंपनी बहुत ही छोटी होती है, केवल पाँच पाँच हज़ार करोड़ का मार्केट कैप रहता है, तो ऐसे कंपनी में कॉन्फिडेंस बनाए रखने के लिए प्रमोटर का होना बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड प्रमोटर लगातार निकलते जा रहे हैं, ये एक बहुत ही डाउटफुल सिचुएशन रहती है। एंड अगर आप चेक भी करोगे एक एक साल में तो कंपनी अस्सी अस्सी परसेंट नीचे आ जाना, पंप एंड डंप जैसी चीज़ें चलना, इसके हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ। ऑलरेडी मैं बोल चुका हूँ कि मंडे के दिन, ट्यूसडे के दिन पकड़ो, मान के चलो कि ये रॉकेट की तरफ आगे, फिर भी मेरा स्टेटमेंट वही रहेगा कि यहाँ पे जाना नहीं, क्यों? क्योंकि इनके ओवरऑल बिजनेस में वो वृद्धि हम लोग को देखने को यहाँ पे नहीं मिल रही है। तो ये पॉइंट आपको समझ में यहाँ पे आना चाहिए। एंड लास्ट अगर हम लोग बात करें YES BANK, YES BANK में भी वही है कि YES BANK, जैसे मैंने आपको कहा कि ये लर्निंग वाला स्टॉक है, अर्निंग के लिए कब बनेगा, जब इस कंपनी के थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद का लॉकिंग खुलेगा, उसके बाद हम लोग को देखना है। पहले तो पैनिक सेलिंग भी हो सकता है, कुछ लोग फटाफट माल भी बेच दे, क्योंकि पचहत्तर परसेंट लॉकिंग में है, कोई ना कोई तो माल बेच ही देगा। अगर दस परसेंट भी बेच दे तो कितना बड़ी गिरावट हो सकती है। सो ये पहले हो जाना चाहिए। उसी के साथ साथ चलो किसी ने माल नहीं बेचा, फिर भी इसका अर्थ नहीं कि हम लोग जाके ब्लाइंडली निवेश करें। हमारा मकसद एक ही है कि बिजनेस अच्छा होना चाहिए। एंड बिजनेस अच्छा होने के लिए अभी सारी मरम्मत यहाँ पे हो चुकी है। जैसे मैंने आपको बोला था कि एक डूबता हुआ जहाज था जिसको बचाया जा चुका है, बट अभी एक्चुअल में जब ये समुद्र में छोड़ा जाएगा थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद, तब देखना है कि कितना अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। अभी तक सब कुछ सपोर्ट में है, आरबीआई है, बाकी जितने भी बैंक है वो उनमें निवेश करके बैठे हुए हैं, राइट। अभी एआरसी से रिलेटेड सारी चीज़ें चल रही, एक बार ये सारी चीज़ें हट गई फिर देखना पड़ेगा कि इसका परफॉर्मेंस क्या है करके। छोटा मोटा पैसा लगाना अलग बात होती है, बट अगर आप अपना बड़े पैसे को लगाने का विचार कर रहे हो तो कंपनी तो बहुत ही स्ट्रांग चाहिए फंडामेंटली, राइट। वरना जब स्टॉक्स गिर जाते हैं ना फिर वो कमबैक नहीं कर पाते। क्या सुजलॉन जैसी कंपनी अगर आप देखोगे, ये गिरने के बाद क्या कमबैक नहीं किया था? ये देखिए छोटा सा कमबैक किया था, बट उसके बाद देखिए गिरते गया गिरते गया। अभी जिन्होंने यहाँ पे सौ सौ रुपये पे खरीदा है वो आज भी बारह बारह साल यहाँ पे हो चुके हैं, मतलब इंतज़ार ही कर रहे हैं कि कब वापस लौटेगा करके। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को पता है यहाँ पे होनी चाहिए। तो इसीलिए मैंने आप लोगों को बताया कि मार्केट में कभी भी गिरावट आ जाती है तो इमोशनली होकर जाके निवेश नहीं करना होता है। जिसके बिजनेस में दम है उसमें आप लोग ज़रूर विचार कर सकते हो जाने का। अभी जिन कंपनीज के बिजनेस में ही दम नहीं है, जैसे कि BCG, सुजलॉन की अगर हम लोग बात करें, बहुत ही वीक बिजनेस है, राइट। तो डेफिनेटली वहाँ पे आप लोगों ने इमोशनल जाना नहीं है। एंड YES BANK से रिलेटेड मैं ऑलरेडी कितने सारे वीडियोस में आप लोगों को बता चुका हूँ कि अगर ये सत्रह का सत्तर भी चला गया तो भी ब्लाइंडली जाके निवेश नहीं करना है, चेक करना है कि क्या वो बिजनेस में दम है या नहीं, वरना सत्तर से वापस वो सत्रह आने के लिए टाइम नहीं लगेगा। मार्केट में प्लस माइनस यही तो खेल चलता रहता है। चाहे आप फिर और एक स्टॉक की बात करो जैसे कि T T M L, T T M L में भी वही चीज़ें देखने को मिल जाती है कि वो एक स्टेबिलिटी नज़र नहीं आती। एक एक साल में आप देख सकते हो कौन से डायरेक्शन में कौन सा स्टॉक किधर जाएगा किसी को पता नहीं होता है। अगर आप पाँच साल का डेटा देखोगे तो बोलोगे सर देखिए ग्यारह सौ परसेंट के तो रिटर्न है। अरे बट किसको पता है ऐसी चीज़ें यहाँ पे रहेगी। और ये भागने के बाद टिकना भी तो चाहिए। ये देखिए टिक नहीं पाया। अभी जिन्होंने सोच के देखिए दो सौ सवा दो सौ में निवेश करके रखा होगा, अभी उनकी हालत क्या होगी, क्योंकि ये वापस उस लेवल पे जाने के लिए कंपनी की खुद की बैलेंस शीट पीएनएल इतनी स्ट्रांग नहीं है। अभी उस लेवल को वापस अचीव करने के लिए एक ही आदमी आपको मदद कर सकता है एंड वो है ऑपरेटर्स। बिना ऑपरेटर के ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि कंपनी के फाइनेंस कॉस्ट ही प्रॉफिट से ज़्यादा है, कंपनी लॉस में ही जा रही है। तो ये पॉइंट आपको पता है यहाँ पे होने चाहिए। तेज़ी इंपॉर्टेंट नहीं होती दोस्तों, हम लोग तेज़ी को लेकर आर्ग्यू करते नहीं, वो तेज़ी टिकना सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वह है। आप अच्छे कोई भी स्टॉक उठा के देख लेना, उनमें आप लोगों को एक चीज़ देखने को मिलती है कि तेज़ी के साथ वो तेज़ी टिकी भी जाती है। ये देखिए ये भी शॉर्ट टर्म में बहुत ज़बरदस्त भागा है, ये भी कंपनी शॉर्ट टर्म में ज़बरदस्त भागी है, बट यहाँ पे आप देख सकते हो कि वो ज़ोरदार उतना ही नीचे नहीं आया। छोटा मोटा प्रॉफिट बुकिंग होता रहता है बीस तीस परसेंट, वो तो चलेगा ही इतना, बट ऐसा नहीं होना चाहिए कि पूरा मतलब स्टॉक ही रॉकेट की तरह ऊपर गया एंड फिर रॉकेट जैसे नीचे यहाँ पे आता है डिस्ट्रॉय होने के बाद वैसे नीचे आ गया। तो ये पॉइंट थियोरेटिकली ये सारी चीज़ें आप लोगों को पता होनी चाहिए। एंड अगेन कहना चाहूँगा, ये चार्ट पैटर्न देखकर या फिर कंपनी के प्राइस को देखकर या फिर परसेंटेज को देखकर कभी आपके डिसीजन नहीं होने चाहिए। डिसीजन होने चाहिए आपको बिजनेस को देखकर। जिस दिन आपको ये नज़रिया आ गया ना कि हाँ इस कंपनी का बिजनेस अच्छा है, आप आधा लड़ाई मार्केट का उधर ही जीत गए। मैंने इसका एग्जाम्पल भी आपको दिया था सेलफोन का। आपको अच्छा खासा आईफोन के प्राइस के ऊपर अगर दस परसेंट डिस्काउंट मिले, जस्ट फॉर एग्जाम्पल, आप ज़रूर उसको खरीदने का विचार करोगे। बट एक आउटडेटेड फ़ोन अगर आपको सत्तर परसेंट भी डिस्काउंट के ऊपर मिले, आप नहीं जाओगे। कीपैड वाला फ़ोन चलो अस्सी परसेंट डिस्काउंट देता हूँ, खरीदोगे? यूजुअली प्रैक्टिकली आप नहीं खरीदोगे अस्सी परसेंट डिस्काउंट मिलने के बावजूद। क्यों?
क्योंकि आपको पता है उसका बिजनेस, बस बिजनेस मतलब क्या कि ओवरऑल आपको उसके फीचर कुछ चीज़ें पसंद ही नहीं। तो वैसे ही कोई भी शेयर जब आप खरीदने जाते हो, सिर्फ ये मत देखना कि कितना नीचे आ गया, प्राइस क्या चल रहा है, परसेंटेज कितना और कितना नीचे जाएगा, नहीं, उसके फीचर्स देख लेना। फीचर्स देखना मतलब बिजनेस को देख लेना। जिसको बिजनेस देखना आ गया वो इन चीज़ों में कभी भी ट्रैप नहीं होता है, राइट। एंड Stock Market में दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि पैसा बनाना नहीं, बनाते रहना एंड बनाया हुआ पैसे को मतलब या फिर जो चार्ट पैटर्न जो रहता है उसका टिकना, ये इंपॉर्टेंट चीज़ रहती है, जो कि आप लोगों को इस चीज़ के चलते यहाँ पे पता होनी चाहिए। मार्केट है, मार्केट कभी ना कभी वापस बुल रन में आ जाएगा तो ये वापस स्टॉक कभी ना कभी वापस ऑपरेटर क्या करेंगे, रॉकेट की तरह भगाएंगे करके। बट जैसे मैंने कहा, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इंतजार करना पड़ेगा। एंड सबसे इंपॉर्टेंट ऐसा इंतजार है कि जो कि लक के ऊपर डिपेंड है, अभी भागेगा नहीं भागेगा नो बडी नोज। तो ये सारे पॉइंट्स आप लोगों को पता होनी चाहिए, इसलिए सारी चीज़ों को मैंने कवर यहाँ पे किया है। सो, आशा करता हूँ थियोरेटिकल था वीडियो, बट बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको लर्निंग पॉइंट्स मिले होंगे, तो चाहो तो इस, आपको इसको नोट कर सकते हो। एंड वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में बता देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।